तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भोटर आइडी में किस तरीका से हम सुधार करवाएंगे, करेक्शन करवाएंगे, जैसे नाम हो गिया, लिंग हो गिया, डेट अब बर्थ हो गिया, जेंडर हो गिया, पिक्चर हो गिया, इपी आइसी हो गिया, तो बहुत सा कर दिया जाता है तो सोगाज में ही इंजिनिर राजा और मैं आज आपको बताने वाला हूं किस तरीका से आप अपने भोटर कार्ट में मवाल से घर बैठे किस तरीका से आप सुधार करेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं मेरे तो खूं में टैटेनियम है आप ऐसा करने की कोशिस कीजिएगा और आप कर भी सकते हैं पले स्टोडी से भोटर हैर प्लैन आपको डाउनलोड कर लेना है अगर आप पहले से डाउनलोड किये हुए हैं तो आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे यहां से इसको ओपन कर करेंगे नियुक्स करते हैं आपको सामने कोची इस तरह का शॉप्षन ओपन होकर आ जाता है अब अपना मोबाइल नंबर और पास्वड डालके लोगिन करेंगे यह एसकी प्लोगिन पर करके बीना लोगिन किये इस पर आप अपना वर्क कर सकते हैं मतलब अपना प्रोटर डालने के नाम डालके करेंगे तो यहां मैंने नाम डाल दिया है नाम डालके यहां पर मैं ओके करूंगा ओके करते हैं आपके सामने कुछ इस तरीका से प्रेज ओपन होके आ जाता है यहां लेक्स स्टार्ट पर करेंगे यहां बोला है कि और लेडिया है यह वोटर आईड आपको यहां पर डाल देना है डालने के बाद है तो नंबर यहां पर डाल देता हूं करेंगे हिए करेंगे आपको पूरा डीटियल जो singaleAslamप है कि और पूरलीगे थे संब्ली मिल जाता है सफिर्फ आप यह से ऍैक्स्ट करेंगे अब का जो क्रेक्षन कराना चाहते हैं जाै के जब वहाँ जो है श्राप्शन हमें पर श्राइ defour कृषन चानल से लिए लगां clás जहां जन्धर टीक मर्ट कर checkpoint爆व करने अब यहां पर देना मुवायल नमब्र आपको यहां पर डालना है फॉबबाद देने के लिए क्या देना चाहते हो डॉकुमेंट नग्सके चूज कर लेंगे जैसे आधर हार काड सर्टिफिकेट अटक और पांच क्लास का इंडियन पासपोर्ट पेन का डाइबर लैसे और इसके बाद यहां पर अभाद का नंबर इसमें टाइपिंग करना है और जहां भी आपका अधहार काड है अफुलोड करना पड़ेगा चलिए आपको पहले अधहार का नमबर टाइपिंग कर देता हूं कि अधार का नमबर डालने के वाद यहां अफ्लोट करने यहां से नेक्स करेंगे अब यहाँ देख हैं कि आप अप्लिकेंट जो जिसका फॉर्म मह उसका नाम यहां बोला डालने के लिए सिम्प्ली जो चलि मुह सहरे आपर लाइड में स्पहेगा जाए की विए सबस्ते कर सकते हैं अगर लग रहा है सब कुछ साही है सिंपल यहां कॉन फॉर्म है लिखा हुआ इस पर ओके करेंगे ओके करने के ही आपका यह फॉर्म सक्सेस्फुली समिट हो जाता है और आपको एक रिफ्रेंस नंबर दे देता है इस रफ्रेंस नंबर से आप अपने जो अप्लिकेशन है उसको ट्रैक करके देख सकते हैं कि आपका जो अप्लिकेशन है उसका इस्थीति क्या है अब यहां पर देख रहे हैं कि आपका जो अप्लिकेशन है सक्सेस्फुली समिट हो चुका है और यहां पर देख रहे हैं कि आपका एक रिफ्रेंस आइडी भी आपको दे दिया है तो इस रिफ्रेंस आइड करने के लिए नीचे डेखने के support कर देना है तो आपको नीचे पूरा ब्रियोटा आजाएगा यह आप दिख रहें कि आप लेकर मिला है आपको एडिसमें डाल के तो आपको नीचे पूरा आजाएगा या आप देख रहें कि आप लेकर इंट अप्लाइड फॉर्म आप सिंपली इस पर किलिक करेंगे और जितना भी आप जो किये रहेंगे अप्लाइड उसमें टोटल आ जाता है तो सिंपली यहां अप्लाइड वाले फॉर्म पर हम करेंग अब यहां देखिए जैसे मैं अप्लाइड वोकी किया हूं तो आपके सामने कुछ इस तरीका से यह बेज ओपन होड के आ चुका है यहां पर देख रहें कि यह जो है अप्लिकेंस सम्मिट हो चुका है यह यह लोग के पास जागा इसका फिल्ड वेरिफिकेशन होगा इसक यह फोर्म रिजयक्ट हो जाता है तो दुबारा से इसके लिए अपलाई कर सकते हैं और इसको आप अपने नजदी की सेंटर में जाके इसका प्रिंट और भी आप निकाल सकते हैं सोगाज आपने जाना कि किस तरीका से हम day car कोई भी करेक्शन कोई भी शुधार करवा सकते हैं तो आई होपकि यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाक करे अपने फ्रेंड से सेर करे और आपके दिल में कोई question हो तो comment box में जाके comment करके पूछ सकते हैं